हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आइए देखते हैं कंप्यूटर का प्रैक्टिस सेट। कंप्यूटर के आविष्कारक कौन हैं? तो कंप्यूटर के आविष्कारक चार्ल्स बेबेज हैं। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। सबसे पहला कंप्यूटर का नाम क्या था? तो सबसे पहला कंप्यूटर का नाम एनायक था। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। आधुनिक कंप्यूटर की खोज सर्वप्रथम कब हुई? तो आधुनिक कंप्यूटर की खोज सर्वप्रथम 1946 ईस्वी में हुई। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति कब से आई? तो कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति 1960 ईस्वी से आई। कंप्यूटर का हिंदी नाम क्या है? तो कंप्यूटर का हिंदी नाम संगणक है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? तो कंप्यूटर साक्षरता दिवस 2 दिसंबर को मनाया जाता है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सीपीयू का पूर्ण रूप क्या है? तो सीपीयू का पूर्ण रूप यानी full form central processing unit है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से कौन सर्च इंजन नहीं है? तो वॉल्फ, वॉल्फरम अल्फा ये आपका सर्च इंजन नहीं है। बाकी हम गूगल पर या याहू या बैडू पर जा करके किसी भी चीज़ को सर्च कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में कौन इनपुट इकाई है? आइए देखते हैं इनमें से कौन सा इनपुट इकाई है। तो माउस हमारा इनपुट इकाई है, कीबोर्ड भी इनपुट है, स्कैनर यह भी इनपुट ही डिवाइस है। तो अगर देखा जाए तो इनमें से सभी आपका राइट आंसर हो जाएगा, सारे इनपुट डिवाइस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक किलोबाइट के बी कितने बाइट के बराबर होती है? तो एक किलोबाइट एक हज़ार चौबीस बाइट के बराबर होती है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक मेगाबाइट यानी एक एमबी कितने बाइट के बराबर होती है? तो एक एमबी एक हज़ार चौबीस के बी के बराबर होती है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक गीगाबाइट कितने बाइट की हो बराबर होती है? तो एक गीगाबाइट एक हज़ार चौबीस मेगाबाइट की होती है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। कंप्यूटरों में प्रयुक्त आईसी चिप बनते हैं, यानी कंप्यूटरों में प्रयुक्त आईसी चिप किस चीज़ के बने होते हैं? तो यह सिलिकॉन से बने होते हैं। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इंटरनेट के पते पे में पद एच टी टी पी का सही विस्तृत रूप है। तो आइए हम देखते हैं इसमें एच टी टी का फुल फॉर्म कौन सा है। तो हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, यही एच टी टी पी का विस्तृत रूप हो जाएगा। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसी कंप्यूटर के प्रोग्राम में बच्चों द्वारा प्रयुक्त भाषा प्रायः कौन सी होती है? तो किसी कंप्यूटर के प्रोग्राम में बच्चों द्वारा प्रयुक्त भाषा प्रायः लोगो भाषा होती है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक सुहावा निजी कंप्यूटर जो आपकी गोद में रखने लायक छोटा सा होता है, क्या कहलाता है? तो ये है हमारा नोटबुक कंप्यूटर कहलाता है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कोंडा तर्क एक प्रोग्राम है, वह निम्नलिखित में से किससे प्रोग्राम का रूपांतरण है? तो यह कोंडातरण से मशीन तक का रूपांतरण प्रोग्राम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मल्टी प्रोसेसिंग होती है। तो मल्टी प्रोसेसिंग क्या होती है? एक से अधिक प्रोसेसर द्वारा मल्टी प्रोसेसिंग होती है, यानी ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से ऑप्टिकल मेमोरी है। तो निम्नलिखित में से ऑप्टिकल मेमोरी सीडी रोम है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सीपीयू में कंट्रोल मेमोरी और तीसरा कौन सा यूनिट होते हैं? तो सीपीयू में कंट्रोल मेमोरी और तीसरा अर्थमेटिक और लॉजिकल मेमोरी होते हैं। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। सीपीयू के एलयू में होते हैं, तो सीपीयू के एलयू में क्या होते हैं? रजिस्टर होते हैं। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। गणना और तुलना के लिए कंप्यूटर के किस भाग का प्रयोग किया जाता है? तो गणना और तुलना के लिए कंप्यूटर के एल यू अर्थलॉजिक यूनिट का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक हार्डवेयर डिवाइस जो डाटा को अर्थपूर्ण इंफॉर्मेशन में परिवर्तित करता है तो वह प्रोसेसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग हैं। तो आइए देखते हैं प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग, एलयू, कंट्रोल यूनिट और रजिस्टर। ये प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सीपीयू और आईओ के बीच सिग्नलों के मूवमेंट को कौन नियंत्रित करता है? तो यह कंट्रोल यूनिट करता है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। कंप्यूटर के सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का फंक्शन है, यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट यानी सीपीयू। तो कंप्यूटर का सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का फंक्शन है गणनाएं और प्रोसेसिंग करता है, इसका काम है। निम्न में से कौन सा कंप्यूटर का बुनियादी कार्य नहीं है? तो निम्न में से टेक्स्ट और स्कैन करना बुनियादी कार्य नहीं है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, परिचालन संपन्न करता है। तो परिचालन अर्थमेटिक संपन्न करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कंप्यूटर में अधिकांश प्रोसेसिंग किसमें होती है? तो कंप्यूटर में अधिकांश प्रोसेसिंग सीपीयू में होते हैं, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट में होती है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। कंप्यूटर निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं करता है? तो कंप्यूटर निम्नलिखित में से अंडरस्टैंडिंग का कार्य नहीं करता है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रमुख मेमोरी किसके समन्वय से कार्य करती है? तो प्रमुख मेमोरी सीपीयू के समन्वय से कार्य करती है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, माइक्रो प्रोसेसर से जो कंप्यूटर का मस्तिष्क होता है उसे कहा जाता है। तो माइक्रो प्रोसेसर से जो कंप्यूटर का मस्तिष्क होता है उसे माइक्रोचिप कहा जाता है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कंप्यूटर द्वारा प्रोड्यूस किया गया परिणाम है। तो कंप्यूटर द्वारा प्रोड्यूस किया गया परिणाम आउटपुट है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किया जाता है। तो इनपुट का आउटपुट में सीपीयू द्वारा रूपांतरण किया जाता है। प्रोसेस डेटा को कहते हैं, तो प्रोसेस डेटा को प्रोसेस कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सीपीयू का मुख्य घटक है। तो सीपीयू का मुख्य घटक control unit, memory, arithmetic logic unit, ये सारे घटक। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कंप्यूटर की क्षमता है। तो कंप्यूटर की क्षमता निम्न है, उच्च है, असीमित है, नहीं, इसकी जो क्षमता होती है वह सीमित क्षमता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कंप्यूटर को किस प्रकार की बुद्धि की संज्ञा दी गई है? तो कंप्यूटर को कृत्रिम प्रकार की बुद्धि की संज्ञा दी गई है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मनुष्य की स्मरण शक्ति कंप्यूटर की तुलना में होती है। तो मनुष्य की स्मरण शक्ति कंप्यूटर की तुलना में सामान्य होती है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। मानव मन तथा कंप्यूटर में किसकी गति अधिक होती है? तो मानव मन तथा कंप्यूटर में मानव मन की गति अधिक होती है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो thanks for watching my video. अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.